Hello, good morning, welcome to the coaching Abhishek coaching services YouTube channel. और आइए हम आप लोगों से बात करते हैं इस वीडियो में। मैंने बहुत दिनों से कोई वीडियो नहीं डाला, इसके लिए सॉरी। और हमारे बिहार में लॉकडाउन बढ़ा दी गई है इकतीस जुलाई तक, इसलिए हम लोग कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। हमारा कंप्यूटर ख़राब हो रखा है, बहुत सारी ऐसी चीज़ जो कि हमारे पास नहीं है रिकॉर्डिंग के लिए, और हम अपने ऑफिस भी नहीं जा पा रहे काफ़ी दिनों से, तो बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है यानी इस लॉकडाउन में। हमारे एक आप लोग के एक गुड न्यूज़ देना चाहता हूँ कि हमारा SMART VIDEO COACHING का मोबाइल एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे बहुत ही जल्द आने वाली है। और मैं अभी ट्वेल्थ का रिजल्ट निकला, बहुत सारे स्टूडेंट loco pilot बनना चाहते हैं या फिर railway में आना चाहते हैं, लेकिन उन लोगों को कोई आइडिया नहीं है। तो उन्हीं लोगों को मैं पढ़ाता हूँ, मैं बोलता हूँ कैसे। आप लोग हमें फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा कॉन्टैक्ट नंबर लिखा होगा, आप वहीं पे फ़ोन कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने सवाल पूछ सकते हैं डायरेक्टली मुझसे। और वैसे आप जो सवाल पूछते हैं, मैक्सिमम लोग या फिर कॉमनली स्टूडेंट जितने सवाल पूछते हैं वही सब सवाल का जवाब मैं आपको अभी मैं देने वाला हूँ इस वीडियो में। इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिए, लास्ट तक देखिए, और आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिए। तो देखिए, जो स्टूडेंट loco pilot बनना चाहते हैं, स्पेशली हमारा ये जो कोचिंग है ABHISHEK coaching services है loco pilot स्टूडेंट के लिए, यहाँ पे 124 के जो स्टूडेंट है ये सब के सब loco pilot बनने के लिए आए हैं और मैं उन लोगों को मैं loco pilot बिल्कुल बनाऊंगा। अब तक मैंने बहुत सारे स्टूडेंट को मैंने बनाया है, एक्चुअली बनाया क्या, मैंने उन लोगों को गाइडेंस दिया, फिर वो लोग एग्जाम्स की तैयारी किए, फिर उन लोगों ने अपनी सफलता पाई। तो इसके लिए मैं अपना पीठ नहीं थपथपाऊंगा, मैं स्टूडेंट को ही क्रेडिट देता हूँ। लेकिन मैं खुद को ये क्रेडिट देता हूँ कि दूर दराज के इलाके, भारत के दूर दराज के इलाके जहाँ पे कोई कोचिंग सिस्टम नहीं है, जहाँ पे स्टूडेंट को कोई गाइड करने वाला नहीं है, वहाँ पे मैं गाइड देता हूँ उन लोगों को। इसलिए 25% योगदान मेरा रहेगा और 75% आपकी मेहनत रहेगी, तभी आप सफल हो पाएगा। और हमारे, हम आपको गाइडेंस देते हैं और अच्छे तरह से गाइडेंस देते हैं, तब आप बन पाते हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं कि आपको railway EXAM में आना है। लेकिन उससे पहले एक बात कि अभी काफ़ी ज़्यादा ये चल रही है, सभी लोगों के मन में है कि railway प्राइवेट हो जाएगी, यहाँ पे कोई वैकेंसी नहीं आएगी। तो इसके बारे में आप लोगों को एक चीज़ मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ, railway प्राइवेट कभी नहीं हो सकती, railway प्राइवेट कभी हो ही नहीं सकती। यहाँ पे है कि आप लोगों को समझ में थोड़ी सी प्रॉब्लम ये आ रही है कि कुछ ट्रेनें चलाई जाएगी, चाहे वो सौ ट्रेन चले या पचास ट्रेन चले, वो स्पेशल ट्रेन होगी। आप लोगों ने क्या देखा, हमारी railway, railway की जो व्यवस्था है ये उतनी अच्छी नहीं है कि हम लोग टूरिस्ट को बिठा सकें या फिर वीआईपी लोगों को बिठा सकें। तो उन टूरिस्ट के लिए वो या फिर उन वीआईपी के लिए या फिर भारत में जो ऐसे अमीरों के लिए जो रेल से यात्रा करना चाहते हैं, जिन लोगों को एक अच्छी सुविधा के साथ रेल यात्रा चाहिए, जिस तरह से हवाई जहाज़ की होती है उसी तरह से, तो उसी फंक्शन के लिए, उसी सिस्टम को लाने के लिए कुछ ट्रेनें चलाई जाएगी, सौ, दो सौ, ढाई सौ, पाँच सौ, चाहे जितनी भी ट्रेन चलाई जाए उस टाइप की ट्रेनें होगी। और बाद बाकी जनरली जितने ट्रेन चल रही है इंडिया में वो सभी चलेगी।
तो वो स्पेशल ट्रेनों के लिए, वो स्पेशल ट्रेन प्राइवेट होगी जो कि इंडिया में नहीं बनेगा तो उसको बाहर से उसको मंगवाया जाएगा और उसमें जो स्टाफ काम करेगा, जिससे कि ट्रेन, जैसे कि आप लोग एयरपोर्ट में जिस तरह से होती है सुविधा, उस तरह की सुविधा दी जाएगी railway में, या फिर उस तरह के खाना मिलेगा, या फिर उस तरह का जैसे कि होस्टेस होते हैं, ट्रेन होस्टेस का व्यवस्था होगा। तो इन सब के लिए railway को प्राइवेट करना थोड़ा सा ज़रूरी था और उसका वैकेंसी पे कोई असर नहीं पड़ेगा, ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो ट्रेन ड्राइवर होते हैं वो जिस तरह जिस सिस्टम से आते हैं वैसा ही रहेगा, या फिर लोग मतलब बोल सकते गार्ड हो सकता है, या फिर स्टेशन मास्टर, या फिर जितने भी तरह के कंट्रोलर होते हैं सब के सब। और जो काम तो अभी भी प्राइवेट है बहुत सारी चलती है, तो उन सब चीज़ों को छोड़ के, छोटी मोटी चीज़ों को छोड़कर railway की वैकेंसी कभी बंद नहीं हो सकती। अठारह सौ तिरपन से इंडियन railway चल रही है और अब तक कोई वैकेंसी बंद नहीं हुई, तो अब क्या बंद होगी? बंद नहीं होगी, बिल्कुल नहीं होगी बंद। आप लोग अपने मन से ये गलतफहमी निकाल दीजिए कि वैकेंसी बंद हो रही है। आप लोग बिल्कुल मोटिवेट होकर के आप लोग तैयारी करिए और आप लोग आगे बढ़िए। अभी लॉकडाउन लॉकडाउन चल रही है, कोरोना संकट जब ख़त्म हो जाएगी, जब देश पूरी रफ्तार के साथ एक बार फिर से आगे बढ़ेगी, तो railway में कर्मचारी की कमी महसूस होगी, तो आप लोग का भर्ती बिल्कुल लिया जाएगा। 2014 में वैकेंसी आई थी, उसके बाद 2018 में आई वैकेंसी, और 2018 के बाद फिर NTPC group D का फॉर्म निकला हुआ है। फॉर्म स्टूडेंट लोगों ने भर के इंतज़ार कर रहा है कि कब उसका एग्ज़ाम होगा, हम एग्ज़ाम देके उसमें भर्ती हो सकते हैं। तो उन लोगों का प्रोसेस बिल्कुल पूरा होगा और सभी लोगों को, जिन लोगों ने फॉर्म भर रखा है उनका एग्ज़ाम होगा, और बस वही कि थोड़ा देर होगा लेकिन एग्ज़ाम ज़रूर होगा। आप लोग बस एक बात ज़रा सोचिए कि आप लोग एक छोटी सी आर्टिकल पढ़ के या फिर एक छोटा सा न्यूज़ पढ़ करके आप लोग क्या सोचते हैं कि चलो यार वैकेंसी तो बंद है, चलो क्यों पढ़ाई करना। ऐसा नहीं है। आप हमारे बिहार में आइएगा तो देखिए यहाँ पे स्टूडेंट जो है वो पाँच साल, सात साल, दस साल, बारह साल तक पटना में रह करके, वो घर से दूर रह करके एक या दो बार साल में घर आता है या फिर नहीं आता है, उतना मेहनत के बाद तैयारी करता है railway एग्जाम्स का और एक railway का पोस्ट ले करके आता है। तो railway की नौकरी काफ़ी बेहतरीन होती है, काफ़ी इज्जतदार नौकरी होती है, आपके समाज में बहुत इज्जत बनती है। लेकिन अब ज़रा सोच रहे हैं कि आप लोग सोच रहे हैं कि चलो यार एग्ज़ाम डेट तो है नहीं, एग्ज़ाम होने वाली है नहीं, कोई कुछ बोल दिया उसके बाद में भरोसा करके आप लोगों ने पढ़ाई छोड़ दिया। तो मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ, आपके पास दूसरा क्या कोई ऑप्शन है क्या? नहीं है। आप लोग नौकरी करोगे तो बिल्कुल साठ साल के लिए करोगे और साठ साल के बाद तक भी आपको यही नौकरी काम करे, आपको पेंशन ग्रुप में अच्छी खासी तनख्वाह मिलेगी, पेंशन मिलेगी। तो इसके लिए तो क्या फ़र्क पड़ता है या छः महीना या फिर साल भर लेट हो जाए, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये बात थी पुराने स्टूडेंट के लिए, नए स्टूडेंट के लिए भी ये बात बहुत ज़रूरी थी, आप लोगों को बताना बेहद ज़रूरी था कि आप लोग को जो भविष्य है बिल्कुल सुरक्षित है, railway आपका वैकेंसी ज़रूर देगा।
और ज़रा सोचिए अगर नहीं देता तो क्या होगा। ये जो सरकार है ना, ये सरकार ही ये सब काम करेगी ना, तो सरकार नहीं रहेगी अगले बार। जाहिर सी बात है, हमारा देश लोकतांत्रिक देश है, अगर कोई भी काम जनता के मन मुताबिक नहीं होगा तो उसको वोट क्यों देगा। अगर ज़रा सोचिए कि हाँ स्टूडेंट उसको वोट नहीं देगा, लेकिन स्टूडेंट के जो माता पिता हैं, भविष्य तो उनके बच्चों का ही ख़राब होगा, तो वो लोग भी उनको वोट नहीं देंगे, फिर दूसरी सरकार आएगी। और जिस वजह से के लिए इस सरकार को रिजेक्ट किया गया है जनता द्वारा, तो दूसरी सरकार वो गलती नहीं करेगी और सिस्टम को दोबारा से शुरू करेगी, लोगों को रोज़गार दिया जाएगा। कुछ राजनीतिक दाव पेच है और इसमें गलती हमारी भी है, हमारे मीडिया के है, जो कि मेन स्ट्रीम मीडिया जो है वो लोग बिल्कुल सही मुद्दा नहीं उठाता है। और मुझे लगता है कहीं ना कहीं उन लोगों को ऊपर प्रेशर होता है कि आप वही दिखाइए जो सरकार देखा दिखाना चाहती है जनता को, और जनता भी उसी में पता नहीं क्यों। चलिए इस मुद्दे को छोड़ते हैं, इस मैटर को छोड़ते हैं, हम लोग आगे बढ़ते हैं। जो स्टूडेंट ने ट्वेल्व कर लिया है उनको आगे क्या करना है railway में आने के लिए, तो सबसे पहले railway में जो वैकेंसी निकलती है, वैकेंसी को आपको भरना है। वैकेंसी के बाद आपका एग्जाम्स होता है, जो प्रक्रिया होती है, इंटरव्यू तो नहीं होती है, इंटरव्यू को ही आप लोग वेरिफिकेशन को इंटरव्यू बोलते हैं बहुत सारे लोग, तो वेरिफिकेशन होती है आपकी सर्टिफिकेट की। इसके बाद आपका medical test medical test checkup होती है और फिर आपको आपका पोस्ट मिल जाती है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपका एग्जाम्स लिया जाता है और एग्जाम्स की तैयारी आपको करनी पड़ती है। और बहुत सारे लोग सोचते हैं कि तैयारी कब शुरू की जाए, तो मैं आपको बोल रहा हूँ, अगर आपको railway में आना है, अभी आप चाहे दसवीं में पढ़ाई कर रहे हैं, एलेवेंथ में या ट्वेल्थ में या फिर आईटीआई कर रहे हैं, आपको railway में आना है तो आपको तैयारी कब शुरू करनी चाहिए? वैकेंसी निकलने के बाद या फिर एग्ज़ाम डेट घोषित होने के बाद या फिर अभी से ही। इसका देखिए स्टूडेंट की जो संख्या वो लगभग डेढ़ से दो करोड़ से भी ऊपर, इस बार तो डेढ़ करोड़ की संख्या में स्टूडेंट ने फॉर्म भर रखा है। अब अगली जो वैकेंसी आएगी उसमें लगभग में ढाई से तीन करोड़ स्टूडेंट के बीच में जो होगा स्टूडेंट का जो इतनी संख्या है, ये सभी लोग फॉर्म को भरेंगे और फिर इतने के बीच में कॉम्पिटिटिव होगी, कंपटीशन एग्जाम होगी, इसमें जो टॉप करेगा उसको मिलेगा वैकेंसी, उसको मिलेगी नौकरी। तो जिसकी तैयारी सबसे ज़्यादा बेहतर होगी उसी को नौकरी मिलेगी, और आपकी तैयारी अगर बेहतर होगी तभी आपको मिलेगी नौकरी। और आपकी बेहतर तैयारी के लिए आपको अभी से पढ़ाई करनी पड़ेगी, एक दिन भी बिना समय गंवाए आपको अभी से तैयारी करनी पड़ेगी। इसकी तैयारी आप लोग सोचिए एक या दो या तीन या चार या पाँच या छः महीने में हम कर लेंगे, तो आपकी ये गलत फहमी है। आप एक जब एक बार एग्ज़ाम दीजिएगा, आप फेल होइएगा, तब आपको पता चलेगी कि आप कितने पानी में। इसलिए बेहतर है मैं आपको जिस तरह से गाइडेंस देता हूँ, आप हमारे चैनल पे जितने भी गाइडेंस वाले वीडियो है उसको देखिए और उस तरह से आप तैयारी करिए, फिर आपकी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन तैयारी होगी और आप सबसे आगे निकलिएगा। हमारे टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करके बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिसकी तैयारी बहुत ही ज़्यादा कम थी, फिर भी उन लोगों ने रिजल्ट निकाल के अभी नौकरी करके तीस हज़ार चालीस हज़ार सैलरी पा रहे हैं। तो इसी तरह से आपको करना है। तो फुल एंड फाइनल बात, वैसे स्टूडेंट के जो मैट्रिक में पढ़ाई करी है, जो railway में आना चाहते हैं, वो लोग तो अपनी डिग्री तो कम आपकी जो सर्टिफिकेट डिग्री है वो तो आप कंप्लीट करिए ही करिए, आप साथ ही आप अभी से ही आप तैयारी करना बिल्कुल शुरू कर दीजिए और फिर आप अपने आप को भी देखिए टेस्ट करके कि कितना आप लोग तैयारी करते हैं। और इसी तैयारी के लिए आप हमारे माध्यम से बिल्कुल फास्टली तैयारी करना है, बिल्कुल एक्यूरेट तैयारी करना है, बिल्कुल एक बार में रिजल्ट लेके ही जाना है। तो इसके लिए आपको हमारा, हमने सारी किताबें लिखी है, MASTER NOTES सीरीज़ का किताबें हैं जो कि RAILWAY EXAM के लिए 100% उपयोगी है। आप इस किताब को पढ़िए और इसी किताब में से 90% तक क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में बिल्कुल टैली करते हैं। और इसी में से स्टूडेंट अगर 2 से 3 महीने भी अगर एग्ज़ाम आने के पढ़ाई कर लेता है तो उसको काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहता है उसका रिजल्ट निकलने का। आप लोग बिल्कुल जीरो लेवल से तैयारी करिए, सभी सब्जेक्ट के हमने किताबें लिखी है इस किताब को। और हमारा बहुत जल्द एप्लीकेशन आ रही है smart video coaching play store पे, फिर आप उसको डाउनलोड करके आप उसमें से वीडियो कोचिंग करिए, फिर आपकी तैयारी बिल्कुल हो जाएगी। अगर आपके मन में किसी भी तरह कोई भी डाउट हो तो आप हमें WhatsApp पे मैसेज ज़रूर करिए, फिर आपकी तैयारी के लिए जितने भी चीज़ हमें करनी पड़ेगी हम आपको गाइडेंस करेंगे, आपके मन की निगेटिविटी को दूर कर देंगे, फिर आप आराम से तैयारी कर पाइएगा। आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा आप हमें ज़रूर कमेंट करिएगा। हमें, हमने 2016 से वीडियो बना रहा हूँ यूट्यूब पे, और मैं एक चीज़ देख रहा हूँ कि यूट्यूब देखने वालों में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आए हैं। उन लोगों को लगता है उन लोगों की लाइफ बहुत ज़्यादा फास्ट हो गई है। उन लोगों को लगता है कि कोई भी वीडियो 1 या 2 मिनट के अंदर भी बातें मिल जाए, और 1.5 से 2 मिनट से 3 मिनट के बीच में स्टूडेंट लोग मतलब कि वीडियो देखना छोड़ देते हैं, जबकि इम्पोर्टेंट बातें होती है। तो आप लोग थोड़ा सा टाइम निकाल करके हमारे वीडियो को देखिए, और कोई भी बात हो आप हमसे बिल्कुल खुल करके हमारे WhatsApp पे शेयर कर सकते हैं, हमें फ़ोन करके पूछ सकते हैं, और फिर आपकी प्रॉब्लम देखिए दूर हो जाएगी। और आपका मन में कोई भी, कोई भी हो, कोई भी सरकारी नौकरी का अगर सपना हो तो हम आपको ज़रूर पूरा करवाएंगे। और आप लोगों को इंडिया में जो है अभी इसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग है, क्योंकि कोरोना काल में लॉकडाउन के समय में जितनी भी प्राइवेट नौकरियां थी सबकी सैलरी बंद हो चुकी है, लेकिन जो भी स्टूडेंट सरकारी नौकरी कर रहे थे, RAILWAY में नौकरी कर रहे थे, सबकी सैलरी चालू रही, जिसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा हेल्प मिला, सपोर्ट मिला। वो लोग अपने परिवार वाले को या फिर उनके भाई बंधु जो भी नौकरी से उन लोगों को सैलरी नहीं मिल रही थी, उन सभी लोगों को उन लोगों ने हेल्प किया। तो ये बहुत बड़ा फ़ायदा देखने को मिला इस लॉकडाउन में। तो इसलिए आप लोग भी सरकारी नौकरी को ही चुनिए और बिल्कुल चुनिए। इसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, लेना इसको बहुत मुश्किल है, लेकिन इस रास्ते को आसान बनाने के लिए हम आपके पास हैं। मैं काफ़ी दिनों बाद वीडियो बनाया हूँ, पता नहीं किस तरह से भी यह बना वीडियो। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, और कोई भी दिक्कत हो तो आप हमें ज़रूर पूछ सकते हैं। Thank you so much.